हेलो एवरीवन, स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आप सबका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Indian air force group C result और प्लस में दोस्तों साथ ही साथ आपका बात करेंगे हम इसके admit card के रिगार्डिंग। जी हाँ दोस्तों, आज का जो हमारा वीडियो रहने वाला है बेसिकली इसी के ऊपर रहने वाला है। इनसे जुड़े जितने भी डाउट्स वगैरह और साथ ही साथ दोस्तों जो हाल ही में एग्जामिनेशन कंडक्ट कराए गए थे पालम एयरफोर्स स्टेशन एलडीसी का, अम्बाला का, चंडीगढ़ का और साथ ही साथ लोहे गाँव पुणे का, इन सारे एयरफोर्स स्टेशन के रिजल्ट के बारे में भी दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको आगे आने वाले जितने भी अपडेट्स हो Indian air force group C के रिगार्डिंग सबसे पहले मिले। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ दोस्तों Indian air force group C के एग्जामिनेशन के बारे में और जिनका अभी तक admit card नहीं आया है उनके बारे में। दोस्तों वैसे तो जिन स्टूडेंट्स का admit card अभी तक नहीं आया है तो उनके लिए एक गुड न्यूज़ है कि जो 1515 पोस्ट वाला आपका एग्जाम फॉर्म फिलअप हुआ था उनका अभी हाल ही में admit card आ रहा है, ठीक है। दूसरी चीज़ की जिन स्टूडेंट्स का स्किल टेस्ट के लिए admit card आना था उनका भी admit card release किया जा रहा है। जैसे कि कानपुर एयरफोर्स स्टेशन के लगभग हर एक पोस्ट का जो आपका स्किल टेस्ट का admit card वगैरह हो गया, ये भी रिलीज़ किया जा रहा है। लेकिन दोस्तों बहुत सारे केस ऐसे भी देखने को मिल रहे हैं, जैसा कि आप मेरे स्क्रीन में देख पा रहे होंगे कि बहुत आ, कुछ स्टूडेंट्स का जो रिजल्ट है, सॉरी admit card है, ये उनका काफ़ी लेट से आ रहा है। मीन्स कि स्टूडेंट्स ने written examination को क्वालिफाई कर लिया था लेकिन उनका admit card पहुंचा है, जैसा कि आप मेरे स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हो, लेट से, काफ़ी लेट से उनका admit card पहुंचा था। मीन्स कि बारह को उनका एग्जामिनेशन था और ट्वेंटी एट को उनका admit card पहुंच रहा है। तो इस तरह के कंडीशन आपके साथ भी ना हो, इसके लिए मैं आपसे हर एक वीडियोस में और हर बार और इस बार भी रिक्वेस्ट करूंगा कि आप अपने पोस्ट ऑफिस के में जाएं और वहां से जाकर के कंटिन्यूसली पता करते रहें कि आपका स्किल टेस्ट के लिए admit card आया है या नहीं आया है। और साथ ही साथ अगर आपका admit card नहीं आया है तो आपको रेगुलर जो अपडेट्स हैं हमारे Telegram चैनल पे मिलते रहेंगे कि आपका admit card आया है या नहीं आया है, अभी किन एयरफोर्स स्टेशन का admit card आ रहा है। क्योंकि दोस्तों इसमें क्या हो रहा है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स को रिटर्न निकालने के बाद भी उनका स्किल टेस्ट नहीं हो पा रहा है। तो इसमें दोस्तों अगर आपका डेट निकल जाता है तो Indian Airforce कोई रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा और जो भी गलती होगी ये सारे पोस्ट ऑफिस वालों की ही होगी और लास्ट में आप कुछ नहीं कर पाओगे, आप नेक्स्ट अटेम्प्ट का फिर वेट करना पड़ेगा। तो इसलिए थोड़ा सा आपको केयर करना है। अब बात करते हैं दोस्तों रिजल्ट के बारे में, Indian air force group C के रिजल्ट के बारे में। तो सबसे पहले पालम एयरफोर्स स्टेशन के बारे में बात करते हैं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स का ये सवाल आया था। पालम एयरफोर्स स्टेशन का 4 सितंबर को जो एलडीसी का एग्जामिनेशन हेल्ड हुआ था, एलडीसी पोस्ट के लिए एग्जामिनेशन दोस्तों हेल्ड हुआ था, इसका अभी तक रिजल्ट का कोई अपडेट नहीं है। जी हाँ दोस्तों, पालम एयरफोर्स स्टेशन 4 सितंबर का जिन्होंने अप्लाई किया था उनका रिजल्ट कब तक आएगा ये भी बताऊंगा मैं इस वीडियो में। सबसे पहले जान लीजिए कि अभी कोई अपडेट नहीं है। आपका रिजल्ट जो है वो पाँच से दस दिन में दोस्तों आ सकता है। पाँच से दस दिन के अंदर अंदर आपका रिजल्ट जो है ये पब्लिश कर दिया जाएगा। मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि दिल्ली एयरफोर्स स्टेशन जो कि रजौरी आपका है, वहाँ का जो रिजल्ट है उसको ऑनलाइन, ऑनलाइन सॉरी जो आपका नंबर एक जारी किया है उन्होंने और बोला है कि उस नंबर पे कॉल करके आप अपना रिजल्ट जारी कर सकते हो। तो उस हिसाब से आपका जो रिजल्ट है दोस्तों, हो सकता है कि पाँच से दस दिन के अंदर अंदर पालम एयरफोर्स स्टेशन का भी रिजल्ट आ जाए। उसके बाद दोस्तों बात करते हैं चंडीगढ़। चंडीगढ़ एयरफोर्स स्टेशन की बात करें तो दोस्तों चंडीगढ़ एयरफोर्स स्टेशन के फायरमैन और एमटीएस का रिजल्ट आ चुका है। फायरमैन एमटीएस का रिजल्ट जारी कर दिया गया है और उनका जो स्किल टेस्ट है दोस्तों वो भी कंडक्ट कराया जा रहा है। अब इसमें दोस्तों जो चंडीगढ़ एयरफोर्स स्टेशन है इसमें काफ़ी सारे विंग्स हैं, जैसे ट्वेल्व विंग्स, थर्टीन विंग्स। तो इनमें से जो एमटीएस पोस्ट का है दोस्तों रिजल्ट आ चुका है और आपका फायरमैन पोस्ट का भी रिजल्ट आ चुका है, कारपेंटर और कुक का भी रिजल्ट जारी कर दिया गया है। अम्बाला एयरफोर्स स्टेशन की दोस्तों बात करें तो अम्बाला एयरफोर्स स्टेशन का जो रिजल्ट है अभी जारी नहीं किया गया है। अम्बाला एयरफोर्स स्टेशन का स्टेशन का जो रिजल्ट है दोस्तों उसको जारी नहीं किया गया है और इसका जो आने का संभावना है लगभग आपका आ, ये भी पाँच से दस दिन के अंदर अंदर आपका रिजल्ट जारी किया जा सकता है। उसके बाद दोस्तों बात करते हैं लोहे गांव पुणे के बारे में। लोहे गांव पुणे का जो रिजल्ट है दोस्तों इसको भी अभी जारी नहीं किया गया है, लेकिन हाल ही में आपका एक से दो दिन के अंदर अंदर एमटीएस का रिजल्ट में भी हो सकता है कि जारी कर दिया जाए, क्योंकि जो पुणे का और भी स्किल टेस्ट का जो admit card है स्टूडेंट्स का वो सेंड किया जा रहा है, तो उस हिसाब से देखा जाए तो आपका जो रिजल्ट है ये जारी किया जा सकता है। अब दोस्तों अब दोस्तों स्टूडेंट्स के मन में जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि आपका अगर रिज़ल्ट कैसे चेक करें, अपना रिज़ल्ट कैसे देख सकते हैं हम, कैसे आया मेरा रिज़ल्ट। तो दोस्तों सबसे पहले चीज़ की जो ये रिज़ल्ट है आपका ग्रुप सी का, ये ऑफलाइन ही आ रहा है, लेकिन कुछ जो एयरफोर्स स्टेशन है उन्होंने इस चीज़ को देखते हुए हाल ही में, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में अपने बताया कि आ, आपका जो रिज़ल्ट है दोस्तों आप घर बैठे भी जान सकते हो। जी हाँ दोस्तों, आप घर बैठे भी अपना रिज़ल्ट जान सकते हो। बस आपको एक कॉल करना है, उस दिए गए नंबर पे कॉल करके आपको पता करना है उस एयरफोर्स स्टेशन के बारे में। और लेकिन ये जो रिजल्ट का जो ये प्रोसेस जो दोस्तों मैं बता रहा हूँ कॉलिंग वाला, ये सब एयरफोर्स स्टेशन ने जारी नहीं किया है, कुछ ही एयरफोर्स स्टेशन ने जारी किया है। तो हो सकता है कि इन फ्यूचर और भी एयरफोर्स स्टेशन ने जारी कर दे। तो दोस्तों इस वीडियो का मेरा लाने का मेन मोटिव यही था कि जो बच्चे परेशान हो रहे हैं पालम एयरफोर्स स्टेशन के लिए, अम्बाला, चंडीगढ़, इन सबको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। जब आपका रिजल्ट दोस्तों आएगा तो आपको अपडेट किया जाएगा। इसके लिए आप हमारे Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए ताकि कोई भी अपडेशन आए तो आपको सबसे पहले मिले। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पसंद आया, और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको आगे आने वाले जितने भी अपडेट्स हो Indian air force group C के रिगार्डिंग सबसे पहले मिले। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।